हेलो प्रेंड्स यू आर वॉचिंग इंग्लीश वी जीना आज मैं आपके लिए बहुत इंट्रेस्ट वीडियो ले कराईं फ्रेंड्स हैपी छट पूजा अब सभी को हैपी छट पूजा इससे रिलेटोर में कुछ संटैंस लेकर आईं इंग्लीश में संटैंस में लेकर आ छटपूजा हिंदू कलेंडर के कार्थिक महीने के छटे दिन होती है छटपूजा falls on the six day of the कार्थिक month of the Hindu कलेंडर छटपूजा falls on the six day of the कार्थिक month of the Hindu कलेंडर हालकि यह उत्तर भारत में एक तोहार है लेकिन इसकी लोगपिरियता पिछले कुछ वर्षों में देश के लगबग हर कौने में बड़ी है उत्तर भारत में एक तोहार है लेकिन इसकी लोगपिरियता पिछले कुछ वर्षों में देश के लगबग हर कौने में बड़ी है has grown much in the last few years in almost every corner of the country though it is a festival in northern India its popularity has grown much in the last few years in almost every corner of the country next is इस दिन लोग बिना पानी के देर दिन तक उपवास रखते हैं चाट पूजबर फ्रांस देर दिन तक उपवास रखते हैं इस दिन लोग बिना पानी के देर दिन तक उपवास रखते हैं इंग्लीस में on this day people keep complete fast for one day a half day without having water on this day people keep complete fast for and a half day without having water next is छट पूजब के दौरान उपवास करना हिंदू तोहरों में सबसे कटीन है चट पूजा के दुरान उपवाज करना हिंदू तोहारों में सबसे कठीन The fasting during चट पूजा is one of the most difficult one in Hindu festival The fasting during चट पूजा is one of the most difficult one in Hindu festival Next sentence is त्योहार का पहला दिन के नहाए खाए है जब भक्त नदियों में पवित्र इस्नान करते हैं और सूर्य देव को पवित्र परसाद परदान करते हैं The first day of the festival is नहाए खाए When devotees take holy bath in rivers and provide holy offering to the sun God Next sentence त्योहार का दूसरा दिन तोहार का दूसरा दिन ना खाए है जब भक्त ने खीर पूरी तयार करते हैं और प्रातना के बाद सूर्य को अध्र देकर अपना उपवास तोड़ते हैं Englishman, the second day of the festival is karna when the devotees prepare kheer puri and break their fast with this after offering prayer sun. The second day of the festival is kharna when the devotees prepare kheer puri and break their fast with this after offering prayer sun. Next sentence तीसरा दिन तीसरा दिन ऐस संधिया अधर्री है जब लोग पानी से भी तेज उपवास रखते हैं और पास के जल निकारो मत जाकर सूर्रे को इस धर्रे अपरवेत करते हैं Englishman The third day is the Sandhya Argya when people keep fast upstanding from even water and go to nearby water bodies to offer Argya to the setting sun. The third day is the Sandhya Argya when people keep fast upstanding from even water and go to nearby water bodies to offer Argya to the setting sun. तीसरा दिन जो होता है एज संधिया है जब लोग पानी से भी तेज उपवास रखते हैं और पास के जल निकारो में जाकर सूर्रे को इस धर्रे अपविर्थ करते हैं मेंस मेराइजिंग तीसरा प्रेयर क्या पासा करें प्रेश रिजिंग संधिया घिर पास्त तॉड यूजिए उष्षव तोन आर्फ देविर्थ आरिवादेश उपरवार की खुश्वाली रिजिए और निकारो मेंस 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 में भी तॉच्छे पूच्छी के करते हैं और चटकी देवी का आशिरवाद लेते हैं इंगलिश में वर्शिपर मीनिते हैं पूजा प्रेयर मतलब प्रातना करते हैं चट पूजा वेदिक हिंदू तोहारों में से एक है जहां भक्त हिंदू पुरानिक कथाओं में भगवान सूरे की पूजा करते हैं Englishman Chhatt Puja is one of the Vedic Hindu festivals वेर तेवादे शर्चिप तस न अगाद इंदू Maithalogy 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 Chhat Puja is one of the Vedic Hindu festivals वेर तीवति स्थी बश्चिप तस न अगाद इंदू Maithalogy in Hindu Maithalogy next sentence ये जादधार मेधिली और भोजपरी भाशी लोगों का तोहार है यह जाददर मेफीली और भोचपरी भाषरी लोगों का तोहार है इट इस द फेस्टिवल ऑफ मोश्टिली दा मेथायली एंद भोचपरी स्पीकिन पीपल नेक्स संटेंजी भारत के अलावा छट पूझा कई अन्य देशों जैसे नेपाल, Mauritius, Fiji, Trinidad और Tobago आधी में भी एक तोहार है इंग्लीश में अपार्ट फ्रॉम इंडिया छटपुजाई इस ओलसो अफेस्टिवल इन मैनी अधर कंट्रीज लाइक नेपाल Mauritius, Fiji, Trinidad और Tobago एक सेक्टर सुरे की पत्नी छटी मेशा देवी छटपुजा की देवी सुरे की पतनी चटमया देवी, चटपूजा की देवी, the goddess चटमया, the wife of son, is the goddess of चटपूजा, गोड़ेस मतलख की देवी, goddess Devi next is काई गैर हिंदु समुदाय भी छट मनाते हैं गैर समुदाय भी छट मनाते हैं गैर समुदाय क्या हिंदु मिंदी तै नॉन हिंदु Many non-Hindu communities also celebrate छट पूजा Next is छट पूजा सबसे अधिक प्रयावनन के अनुकुल हिंदू तोहारों में से एक है छट पूजा is one of the most eco-friendly Hindu festival छट पूजा is one of the most eco-friendly Hindu festivals Next sentence सरकार कैप कित्री जन निकायो और तलाबों का निरमार करती है किसल्चार कैप कित्री जन निकायो और तलाबों का निरमार करती है ताकी शर्धाला असानी से अपनी प्रात्माया पेश कर सके the government constructs many artificial water bodies and ponds so that devotees can easily offer their prayers on occasion the government constructs many artificial water bodies and ponds so that devotees can easily offer their prayers on occasion points the lab next sentence is छट पूजा सूरे के महतव का परतीक है और यह प्रिथिवी पर जीवन को बनाए रखने में मदद करता है sentence is English छट पूजा symbolize the importance of sun and how it helps to sustain life on earth next sentence is छट पूजा भारत में मनाए जाने वाला एक प्राचीन हिंदू तो हार है छट पूजा भारत में मनाए जाने वाला एक प्राचीन हिंदू तो हार है छट पूजा इस एन एनिसेंट हिंदू फेस्टिवल सेलिब्रेटिड इन इंडिया छट पूजा मुख्य रूप से भगवान सूर्य और देवी छट के लिए होती है छट पूजा मुख्य रूप से भगवान सूर्य और देवी छट के लिए होती है चट पर्व साल में दो बार आता है छट पर्व साल में दो बार आता है पहला गर्मियों में और दूसरा सर्दियों में The छट फेस्टिवल comes twice a year, first in summer and next in the winter The छट फेस्टिवल comes twice a year, first in summer and next in the winter Next sentence is ये मुख्य रूप से हिंदू महिलाओं के लिए एक तोहार है जो पूरे दिन के लिए सकती से उपुवास करते हैं It is mainly a festival for Hindu women who strictly fast for the whole day It is mainly a festival for Hindu women who strictly fast for the whole day Next sentence is महिलाओं सुबह सुबह नदियों और तलाबों में डुप की लगा कर अपनी पूजा शुरू करती हैं महिलाओं सुबह सुबह नदियों और तलाबों में डुप की लगा कर अपनी पूजा शुरू करती हैं In the early morning the women start their worship by taking a dip in rivers and ponds Next sentence is महिलाओं पानी में खड़े होकर पूजा परसाद आधी सभी अनुष्ठान करती हैं महिलाओं पानी में खड़े होकर पूजा परसाद आधी सभी अनुष्ठान करती हैं The women perform all rituals standing in the water like preparing offering etc The women perform all rituals standing in the water like preparing offering etc व्रत रखने वाली महिलाओं पूरे दिन में एक समय भोजन कर सकती हैं व्रत रखने वाली महिलाओं पूरे दिन में एक समय भोजन कर सकती हैं The fasting woman can have one meal in the whole day The fasting woman can have one meal in the whole day One meal in the whole day पूरे दिन तो whole day Next sentence is महिलाओं अपना भोजन स्वेम बनाती हैं महिलाओं अपना भोजन स्वेम बनाती हैं जो चावल, चनादाल और खीर और चपाती हैं The woman prepare their meal themselves which is rice, चनादाल, खीर और चपाती पहला भोजन करने के बाद महिलाओं अगले 36 घंटे तक बिना पानी के उपवास करती हैं After having the first meal, the woman fast for next 36 hours without having even water The woman fast for next 36 hours without having even water Next sentence is वे विभिन अनुष्ठान और भजन गाकर तोहार की शाम बिताते हैं वे विभिन अनुष्ठान और भजन गाकर तोहार की शाम बिताते They spend बिताना spend और साम evening They spend the evening of the festival by singing virus, rituals, songs and hymens They spend the evening of the festival by singing virus, rituals, songs and hymens इसी के साथ फिर फिर नियों का end कर दे मेरी वीडियो फ्रेंट्स आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखका जरूर बताना If you like the video, so don't forget like, share and subscribe my channel and hit the bell icon और अपने फ्रेंट्सों के साथ share करना मत भून ताकि उन्हें भी टाइम पर update मिलती रहे फ्रेंट्स मैंने चटपूटे हैसे रिलेटी ये sentence बनाए आप और भी बना सकते Thanks for watching my video